कि दुष्ट आपके जीवन में कार्य नहीं कर पाएगा।
हर प्रकार के दुष्ट के कार्यों को यीशु मसीह के नाम से हम इन भाई बहनों के जीवन से, इनकी फैमिली से दूर करते यीशु मसीह नासरी के नाम से।
यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer center में कॉल करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि दुष्ट आपके जीवन में कार्य नहीं कर पाएगा। प्रभु यीशु मसीह उसे आपके जीवन में कार्य नहीं करने देंगे। क्यों? क्योंकि वो हारा हुआ है। प्रभु यीशु मसीह ने उसके सर को कुचल दिया है। अब उसके पास कोई पावर नहीं है परमेश्वर के चुने हुए के विरोध में वो कार्य कर सके नहीं। अब उसके पास वो सामर्थ्य नहीं है। आप विजयी हैं उसके ऊपर। प्रभु ने उसे कुचला है। उस स्थान के सर को प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर अपनी मृत्यु के द्वारा कुचल दिया है। अब वो हारा हुआ है, वो आपके जीवन में कार्य नहीं कर सकता। हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो सोचते हैं कि शैतान उनके जीवन में कार्य कर रहा है, शैतान उनके जीवन में कार्य कर रहा है। वो कुछ ना कुछ रुकावटें, कुछ ना कुछ बाधाएं, बीमारियां या फिर कुछ चीजों को लेकर उनके जीवन में आ रहा है और उनके, उनको परेशान कर रहा है। तो मैं आज आपसे कहूंगा कि हो सकता है ऐसा हो, लेकिन आपको विश्वास करना है, आपको प्रभु के ऊपर विश्वास करना है कि प्रभु ने उसके, उसके सर को कुचल दिया है, उसके, उस पर अब कोई सामर्थ्य नहीं रही। अब आप उस पर विजयी हो चुके हैं। अब उस, उसको अधिकार नहीं कि वो आपके जीवन में कार्य कर सके। क्यों मैं ये सब कह रहा हूं? एक वचन हम लोग देखेंगे, पहला यूहन्ना उसका 3 अध्याय और 8 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
जो कोई पाप करता है वह शैतान की ओर से है, क्योंकि शैतान आरंभ से ही पाप करता आया है। परमेश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट हुआ कि शैतान के कामों को नाश करे। आमीन।
दोस्तों, यहां पर वचन कहता है, क्या कहता है कि जो कोई पाप करता है वो शैतान से, क्योंकि शैतान आरंभ से ही पाप करता आया है। वो लोगों को उकसाता है गुनाह करने के लिए, वो लोगों को उकसाता है परमेश्वर के विरोध में कार्य करने के लिए। परंतु, परंतु हम धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह का, जो आपके और मेरे लिए इस धरती पर आया और उसने उस दुष्ट के हर एक काम को नष्ट कर दिया। उस दुष्ट के हर एक काम को नष्ट कर दिया, उसकी सामर्थ्य को उसने नष्ट कर दिया, उसके सर को उसने कुचल दिया। अब आप और मैं जो प्रभु के चुने हुए हैं, हम पर उसका कोई अधिकार नहीं है। हमारे जीवन में अब उसका कोई कार्य नहीं है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह इसलिए प्रकट हुआ ताकि उसके सब कामों को नष्ट करे, और प्रभु ने उसके कामों को नष्ट कर दिया। अब हमारे जीवन में उसका कोई भी काम नहीं है। ये आपको विश्वास करना है और प्रभु का धन्यवाद करना है। प्रभु तेरा धन्यवाद, तूने मुझे छुटकारा दिया है। प्रभु तेरा धन्यवाद, तूने मुझे विजयी किया है। प्रभु तेरा धन्यवाद, उस दुष्ट का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है। दोस्तों, कई बार दुष्ट जीवन में शक को लेकर के आता है, परिवार में मनमिटाव को लेकर के आता है, लड़ाई झगड़ों को लेकर आता है, बीमारियों को, रुकावटों को, जीवन के अनेक क्षेत्रों में बाधाओं को लेकर के आता है। लेकिन आपको प्रभु का धन्यवाद करना है कि प्रभु तेरा धन्यवाद हो कि तूने हमें इस दुष्ट पर विजयी किया है। प्रभु तेरा धन्यवाद हो कि तूने इसके सर को कुचल दिया है। प्रभु तेरा धन्यवाद हो, ये मेरा कुछ नहीं कर सकता, इस, मुझ पर इसका कोई अधिकार नहीं है। एक वचन हम और पढ़ेंगे, रोमियो की किताब 16 अध्याय और 20 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
शांति का परमेश्वर शैतान को तुम्हारे पांव से शीघ्र कुचलवा देगा। हमारा प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह तुम पर होता रहे। आमीन।
दोस्तों यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि शांति का परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह दुष्ट को, शैतान को तुम्हारे पैरों के नीचे कुचलवा देगा। खुद तो उसने उसे कुचल दिया है, प्रभु यीशु मसीह ने तो उसे कुचल दिया है, परंतु वचन कहता है कि वो उस दुष्ट के सर को हमारे पैरों तले भी कुचलवा देगा। शीघ्र, अति शीघ्र प्रभु उसको नष्ट कर देगा आपके जीवन से। आप स्वयं उसे कुचलोगे। इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करें। वो दुष्ट आपके जीवन में कोई कार्य नहीं कर सकता। आप डरे नहीं, आप घबराए नहीं, प्रभु पर भरोसा रखें, विश्वास में बने रहें, प्रार्थना करते रहें, वचन पर विश्वास करें और उसे प्रोक्लेम करते रहें कि शीघ्र परमेश्वर दुष्ट को मेरे पैरों के नीचे कुचलवा देगा। उसका मुझ पर कोई अधिकार नहीं है। मैं विजयी हूं, मैं विजयी हूं, क्योंकि मेरा प्रभु विजय है। जब आप इस प्रकार से कहते हैं, इन घोषणाओं को करते हैं, प्रभु आपके जीवन में कार्य करते हैं, प्रभु आपके जीवन में कार्य करेंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। रोज सुबह शाम हमारे साथ में प्रार्थनाओं में शामिल हो रहे हैं, इंस्टा, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में हमें फॉलो कर रहे हैं, अपने हाथों को सेवा कार्य के लिए बढ़ा रहे हैं और बहुत सारे भाई बहन वीडियोस को शेयर करते हैं। हम आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं क्योंकि आप प्रभु के कार्य के लिए अपने हाथों को बढ़ा रहे हैं। हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, प्रभु आपके जीवन में अवश्य काम करेंगे, आपकी प्रार्थना का उत्तर देंगे। यूं ही रोज सुबह शाम हमारे साथ में प्रार्थनाओं में बने रहें।
हालेलुया। जय मसीह की सब भाई और बहनों को मैं अपनी गवाही देना चाहता हूँ कि मेरी मैरिज को सात साल हो गए थे और मेरे पास संतान नहीं थी। 2012 में मैं प्रभु का प्रचार सुना और मेरे दिल में विश्वास बना, पर मैं प्रभु में नहीं आया। मैं प्रभु में 2022 में दो महीने पहले ही आया मैं, और मेरे को प्रभु ने ब्लेस किया, सही समय पर ब्लेस किया। मैं प्रार्थना करता था, प्रभु से माँगता था, मगर प्रभु ने सही समय पर मेरे को ब्लेस किया।
मैं अभी हर एक नशे से मुक्त हूँ। मैं शराब बहुत पीता था, अभी मैं शराब से मुक्त हूँ, मैं शराब नहीं पीता हूँ। सिगरेट से मुक्त हूँ, मैं सिगरेट नहीं पीता हूँ। प्रभु ने प्रभु ने मेरे को ब्लेस किया। सच्ची गवाही है मेरी खुदा की हजूरी में कि प्रभु ने मेरे को सही समय पर ब्लेस किया। मैं प्रार्थना भेजा था, मैं धन्यवाद करता हूँ अमृता सिस्टर का, पीके ब्रदर का। मैं अपनी प्रार्थना भेजी थी कि मेरे मेरे लिए प्रार्थना करो। आपने भी मेरे लिए प्रार्थना की, आपने भी मेरे लिए प्रार्थना की और प्रभु ने मेरे, मेरे को सही समय पर ब्लेस किया। मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और आपकी मिनिस्ट्री का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं। आज की सुंदर शाम में मैं आशा करती हूँ कि आप सबने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं प्यारे प्रभु यीशु मसीह, हमारे अब्बा, हमारे जीवन के सामर्थ्य, हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा, आपके नाम को सराहते यीशु मसीह। आपने हमें ये मौका दिया है, ये सुंदर शाम दी है, ये सुंदर पल दिया है, मिलकर हम आपकी उपासना कर सके लॉर्ड। हाँ मेरे परमेश्वर, जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हैं, प्रभु यीशु के सामर्थ्य मीठे नाम में वो प्रभु आशीष पाएं, आपकी आत्मा से भर जाएं, आपकी अनॉइंटिंग से भर जाएं। इस समय डाइवर्ट करने वाली बातें, भटकाने वाली बातें, हर एक नेगेटिव थॉट्स यीशु मसीह के नाम से हम उसे कैंसिल आउट करते हैं। प्रभु इनके ऊपर आपका राज्य आए, यीशु मसीह आपका कंट्रोल, होली स्पिरिट का कंट्रोल इनके ऊपर हम मांगते हैं। Thank you Lord, thank you Lord, we praise you Father, we praise you Lord, because you are the higher, you are the King of King and Lord of Lord Jesus. We praise you Father in this evening Lord Jesus. धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर, इस सुंदर सी शाम में हम तुझे महिमा देते क्योंकि राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु तू है मेरे खुदावंद। हम तेरी महिमा करते परमेश्वर। आज की सुंदर शाम में मेरे प्रभु यीशु मसीह, हर एक का ध्यान तेरी ओर हो पिता, हर एक की निगाहें तेरी ओर हो प्रभु, हर एक के हाथ प्रभु तेरी ओर उठे हैं पिता, हर एक जन प्रभु सिर्फ और सिर्फ तेरे आगे खड़ा है परमेश्वर पिता। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से पिता, जिन्होंने अपने हाथों को उठाया है, जिन्होंने अपने हाथों को प्रभु तेरी ओर फैलाया है प्रभु यीशु, आज खुदावंद खाली हाथ वापस न जाएं प्रभु यीशु। जब उन्होंने उम्मीद के लिए प्रभु तेरी ओर देखा है तो उनकी दृष्टि जब तुझ पर लगी है तो वो कुछ पाकर जाएं मेरे खुदावंद प्रभु। धन्यवाद करते पिता, आज की सुंदर शाम में सुंदर वचन के लिए धन्यवादी हैं प्रभु। सच में प्यारे खुदावंद, जो आरंभ से पाप करता आया परमेश्वर, तूने उसे उसके सिर को कुचल दिया है प्रभु, तूने उसे हरा दिया है परमेश्वर, आपने उसे डिफीट किया है परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु यीशु मसीह, उस क्रूस की मृत्यु के द्वारा प्रभु यीशु मसीह आपने उसे हरा दिया है परमेश्वर पिता। और प्रभु यीशु मसीह आपने प्रभु अपने लोगों को भी जो आपके नाम पर भरोसा करते हैं उनको भी परमेश्वर आपने शैतान पर, उनके कामों पर विजय दिलाई है परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आज यीशु मसीह हर प्रकार के दुष्ट के कार्यों को यीशु मसीह के नाम से हम इन भाई बहनों के जीवन से, इनकी फैमिली से दूर करते यीशु मसीह नासरी के नाम से। प्रभु शैतान के द्वारा आए हुए हर एक रुकावटें, बाधाएं यीशु के नाम से हम इनके जीवनों से कैंसिल आउट करते प्यारे परमेश्वर, हर एक के जीवन से प्रभु। हाँ मेरे खुदा, जब ये विनती सुन रहे, प्रार्थना सुन रहे परमेश्वर खुदावंद, आप इनके जीवन में कार्य करें, क्योंकि आपने दुष्ट के सारे कामों को इनके जीवन से दूर कर दिया प्रभु। जब पिता विचारों के द्वारा दुष्ट इनके जीवनों में कार्य करता है प्रभु यीशु, बार बार प्रभु इनको विचारों में नेगेटिव करता है परमेश्वर, हर काम के प्रति शक पैदा करता है प्रभु यीशु मसीह, हर एक बात में प्रभु इन्हें प्रभु हर प्रकार से प्रभु शक इनकी बातों में आता है परमेश्वर। तो आज, आज प्रभु उस शक भरी बातों को यीशु नासरी के नाम से इनके जीवन से, इनके फैमिली में जो भी प्रभु जिनका स्वभाव शक करना है, यीशु मसीह उनका वो स्वभाव बदल जाए यीशु नासरी के नाम से। मेरे खुदावंद दुष्ट को आप इनके जीवन से दूर करें यीशु मसीह के नाम से। उस दुष्ट के काम को हम इसी समय डिस्ट्रॉय करते हैं। अकेले रहने वाली बातें यीशु के नाम से दूर हो जाएं प्रभु, अपने आप को खत्म करने वाली बातें यीशु के नाम से दूर हो जाएं, क्योंकि तूने कहा है कि प्रभु तू जीवन देता है। और जिस प्रकार भजनकार दाऊद भी कहते हैं कि तेरी करुणा जीवन से भी उत्तम है। यस my Lord, मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि आप इन्हें जीवन दे परमेश्वर। मैं दुआ करती हूँ प्रभु हर एक प्रभु यीशु मसीह वो अनदेखे काम प्रभु जो तेरे लोगों के जीवन में प्रभु ये दुष्ट कर रहा है प्रभु यीशु के नाम से उन अनदेखे कामों को भी हम नष्ट करते हैं प्रभु। जो बीमारियों के द्वारा प्रभु आपके लोगों के जीवन में कार्य कर रहा है यीशु मसीह के नाम से हर एक अथॉरिटी को हम अपने ऊपर लेते हैं प्रभु। उस अधिकार को यीशु मसीह हम लेते हैं और कहते हैं ये बीमारी, ये दुर्बलता, ये कमजोरी, ये शारीरिक रोग, हर प्रकार की कमजोरी, हर प्रकार की वीकनेस यीशु के नाम से इनके शरीरों से चली जाए। खुदावंद कैंसर, ट्यूमर, ट्यूबरक्लोसिस यीशु मसीह के नाम से नष्ट हो जाए मेरे खुदावंद। मेरे खुदा हर एक वो बीमारी जो इनके शरीर को दुर्बल कर रही है, इनके शरीर को मृत्यु की ओर लेकर जा रही है, इन्हें प्रभु हर दिन डिप्रेस कर रही है, यीशु के नाम से वो बीमारी जो दुष्ट की ओर से नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से। हर एक छोटे बच्चे के शरीर से, हर एक नौजवान के शरीर से, हर एक बुजुर्ग के शरीर से नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से। धन्यवाद पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु दुष्ट के द्वारा आया हुआ हर एक झूठ प्रभु इनके जीवन से हम कैंसिल करते हैं प्रभु। वो झूठ जो मिसअंडरस्टैंडिंग को क्रिएट करता है, वो झूठ परमेश्वर जो इनके परिवार को तोड़ रहा है पिता, वो झूठ जो इनके बिजनेस को खराब कर रहा है प्रभु, वो झूठ प्रभु जो इनके आपसी संबंध को खराब कर रहा है पिता, यीशु मसीह के नाम से हम उसे कैंसिल करते, नष्ट होने की आज्ञा देते हैं यीशु नासरी के नाम से। धन्यवाद प्यारे परमेश्वर। मेरे प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, वो दुष्ट के कार्य प्रभु जो श्राप और बंधन इनके जीवनों में है यीशु के नाम से नष्ट हो जाएं। खुदा जो इन्हें आगे बढ़ने से जो बातें रोकती हैं यीशु मसीह के नाम से उसे डिस्ट्रॉय करते हैं पिता। मेरे खुदावंद जो इन्हें हर प्रकार से प्रभु असफल करने की कोशिश करती है यीशु मसीह के नाम से उसे दूर करते हैं पिता। मेरे प्रभु विशेषकर प्रभु इनकी आत्मिक आंखों को खोलें पिता, ये तेरे सत्य को पहचाने प्रभु, ये सत्य की ओर बढ़े परमेश्वर। हर प्रकार क्या वो झूठ कि तुम कभी सफल नहीं हो पाओगे, तुम कभी चंगे नहीं हो पाओगे, तुम कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे, तुम एडिक्शन से नहीं छूट पाओगे, तुम्हारे बच्चे कुछ नहीं कर पाएंगे प्रभु, ये पिक्चर को हम डिलीट करते हैं यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि प्रभु तू अपने लोगों को बढ़ाता है, तू उन्हें कुशल से रखता है, तू उनकी सहायता करता है, उनके लिए इंतजाम करता है। हाँ परमेश्वर, आज प्रभु तूने इन सारी बातों से इन्हें आजाद किया है। हर प्रकार के कर्जे, गरीबी, दरिद्रता से जो शुद्ध दुष्ट की ओर से आती है, उससे आप इन्हें आजाद करें प्रभु। तू संपन्न, सिद्ध, प्रतिष्ठित, सम्मानित और ऊंचे पद पर अपने लोगों को नियुक्त करता है। धन्यवाद यीशु मसीह। हर प्रकार के दुष्ट के कार्य को यीशु के नाम से कैंसिल करते हैं प्रभु। युद्ध इनका नहीं परंतु आपका है यीशु मसीह। आप इनके बैटल को विन होने में इनकी मदद करें प्रभु। धन्यवाद। आज रात में अच्छी नींद आप अपने लोगों को दे, उनके डर को दूर करें, समस्याओं को दूर करें प्रभु। डर जो दुष्ट की ओर से इनके जीवन में पैदा होता है यीशु के नाम से उसे नष्ट करते पिता, कैंसिल करते पिता। धन्यवाद पिता। एक एक प्रार्थना विनती के लिए प्रार्थना करते हैं जो इस समय कही जा रही है, जो इस समय बोली जा रही है, जो इस समय यूट्यूब कमेंट के माध्यम से आई हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम के माध्यम से आई हैं, आपके लोगों के मन में वो बातें चल रही हैं पिता यीशु मसीह। धन्यवाद एक एक विनती सुनने के लिए, क्योंकि अपने हाथों को इन्होंने तेरी ओर उठाया है और तू प्रार्थना का उत्तर देने वाला परमेश्वर है। धन्यवाद पिता, हम तेरी महिमा, प्रशंसा, तारीफ करते हैं और इस प्रार्थना को यीशु के पवित्र और सामर्थी नाम से हम मांगते हैं। आमीन, आमीन और आमीन।